हेलो दोस्त, नमस्कार। मैं KP सिंह आपके अपने यूट्यूब चैनल गंगहो पर स्वागत करता हूं। चलिए तो आज का सेशन स्टार्ट करते हैं। आज का सेशन जो है ये क्वेश्चन ना होकर एक पार्टिकुलर टॉपिक है जो कि बहुत सारे कन्फ्यूजन क्रिएट करता है ये टॉपिक। तो आज उसी टॉपिक के बारे में बात करते हैं। टॉपिक का नाम है Blood Group कौन किसको दे सकता है, कौन किससे ले सकता है। आज के बाद ये वीडियो देखने के बाद में आप लोगों को कभी भी किसी भी तरह का कोई कन्फ्यूजन या डाउट नहीं रहेगा। ध्यान से इस डायग्राम को देखिए और पहले रिकॉल याद करने का कोशिश कीजिए, दिमाग में इस डायग्राम को बैठाने का कोशिश कीजिए। यहाँ पर जो डायग्राम है इस तरफ से बना हुआ है कि ये जो है ये वाला साइड दिखाई दे रहा है, इसका मतलब हुआ है कि ए ए को Blood दे सकता है, ये एरो का निशान है, इसका मतलब कि ए ए को Blood दे सकता है और ए ए से Blood ले सकता है। ये है बी, इसका मतलब कि बी जो है बी जो है बी से बी Blood ले सकता है और बी जो है बी को Blood दे सकता है। उसी तरह से यहाँ है ए बी, यानी ए बी ए बी से Blood ले सकता है, ए बी ए बी को Blood दे सकता है। उसी तरह से यहाँ पर डायग्राम दिखाई दे रहा है, ओ ओ से Blood ले सकता है और ओ ओ को Blood दे सकता है। इतना में कोई कंफ्यूजन नहीं है। चलिए आगे बढ़ते हैं और देखते हैं कि इसके बाद में ये जो एरो दिखाई दे रहा है, सबको एरो को ऊपर बगल छोड़ देना है, मतलब इसको भी ऊपर, ये भी ऊपर है, ऊपर जा रहा है, ये भी ऊपर जा रहा है, ये भी ऊपर जा रहा है और ये भी ऊपर जा रहा है, जा रहा है ना दोस्तों। तो इसका मतलब हुआ कि देखिए एरो जिसके तरफ आ रहा है, यानी ए के तरफ एरो आ रहा है तो इसका मतलब कि उससे Blood ले रहा है। अगर ए के तरफ से एरो जा रहा है तो वो Blood देगा। सिंपल है, आपके तरफ एरो आ रहा है तो समझिए कि Blood ले रहे हैं, और आपके तरफ से एरो निकल रहा है तो इसका मतलब कि आप उसको Blood दे सकते हैं। तो यहाँ पर डायग्राम को ध्यान से देखने के बाद में पता चलता है कि मान लीजिए कोई व्यक्ति घायल है, ए Blood Group वाला व्यक्ति घायल है, उसको कौन-कौन Blood दे सकता है। तो यहाँ पर डायग्राम में देखेंगे कि ये जो ए है इसके तरफ से किसके किसके तरफ से एरो आ रहा है, तो एक ए ओ के तरफ से आ रहा है और एक ए के तरफ से आ रहा है। इसका मतलब कि ए को कौन-कौन Blood दे सकता है, ए दे सकता है और ओ दे सकता है। चलिए अगर मान लीजिए कि कोई घायल व्यक्ति है, उसका ब्लड ग्रुप बी है, उसको ब्लड की ज़रूरत है, तो कौन-कौन उसको ब्लड दे सकता है? तो यहाँ पर देख लेंगे कि बी के तरफ से किसका किसका एरो आ रहा है। तो एक एरो आ रहा है ओ के तरफ से और दूसरा ओ के तरफ से आ रहा है और दूसरा बी के तरफ से। इसका मतलब हुआ कि बी को ओ और बी दोनों ब्लड दे सकता है। चलिए अब मान लीजिए कोई घायल व्यक्ति है, उसका ब्लड ग्रुप ए बी है, तो उसको कौन-कौन ब्लड दे, दे सकता है? तो ये जो ए बी दिखाई दे रहा है आप लोगों को, ए बी जो दिखाई दे रहा है, इसके तरफ देखिए किसका किसका एरो आ रहा है। यानी यहाँ पर देख रहे हैं तो ए का भी आ रहा है, ए का भी जा रहा है इसके पास, ओ का भी जा रहा है, ये देख रहे हैं सीधा ओ का भी जा रहा है, बी का भी जा रहा है और इधर से ए बी का आ रहा है। इसका मतलब हुआ कि ए बी को सारे ब्लड ग्रुप दे सकते हैं, ए भी दे सकता है, ओ भी दे सकता है, बी भी दे सकता है और ए बी भी दे सकता है। इसीलिए तो ए बी को सर्वग्राही बोला जाता है, ए बी ब्लड ग्रुप को सर्वग्राही ब्लड ग्रुप बोला जाता है। चलिए ये कन्फ्यूजन दूर हो गया होगा। चलिए कभी-कभी क्वेश्चन आता है कि ठीक है, अब मान लीजिए कि एक व्यक्ति है, उसका ब्लड ग्रुप जो है ए निगेटिव है, क्या है? ए निगेटिव है, उसको कौन-कौन ब्लड दे सकता है? ये निगेटिव का मतलब हुआ कि आर एच निगेटिव है, आर एच फैक्टर एक होता है, वही बात करता है। तो निगेटिव का मतलब हुआ कि ये ए निगेटिव है, इसको कौन-कौन ब्लड दे सकते हैं। तो पहले तो हम लोग को याद रखना होगा कि सिंपल में ए निगेटिव को पहले हटाइए, ए को कौन-कौन ब्लड दे सकता है। तो ए को कौन-कौन ब्लड देता है, तो डायग्राम में दिखाई दे रहा है ए की तरफ से किसका किसका एरो आ रहा है, तो ओ का और ए का। इसका मतलब कि ए को ए और ओ ब्लड दे सकता है, ठीक है, ए को ए और ओ ब्लड दे सकता है। और यहाँ पर जो सिंबल है, जो उस चीज़ का साइन है, उस साइन को चिपका दीजिए। यानी यहाँ पर ए माइनस है, ए माइनस है, इसका मतलब हुआ कि ए को ए माइनस ब्लड दे सकता है, ओ माइनस ओ निगेटिव भी ब्लड दे सकता है। अब देख रहे हैं कि ए प्लस, क्या ए प्लस इसको ब्लड देगा? तो एक फंडा याद रख लीजिएगा, प्लस वाला जो आर एच फैक्टर होता है, जो प्लस वाला आर एच फैक्टर होता है, वो माइनस वाले को कभी भी ब्लड नहीं दे सकता है। इसके बाद में कोई किसी को भी दे सकता है। ध्यान रखिएगा, याद रखिएगा, रट लीजिए कि प्लस वाला आर एच प्लस वाला व्यक्ति आर एच माइनस वाले व्यक्ति को कभी भी ब्लड नहीं दे सकता है।
ठीक है, यानी माइनस वाला प्लस को दे सकता है, माइनस वाला माइनस को दे सकता है, प्लस वाला प्लस को दे सकता है, लेकिन लेकिन प्लस वाला माइनस को कभी भी Blood नहीं दे सकता है, चाहे वह कोई भी Blood ग्रुप क्यों ना हो। तो यहाँ पर देखते हैं, यहाँ पर ये माइनस वाला जो Blood ग्रुप है यहाँ पर, ये तो हम लोग चिपका दिए कि ये माइनस वाले को ए देगा और ओ देगा, जो यहाँ पर साइन है उसको चिपका दिए माइनस तो माइनस, यहाँ पर अगर प्लस होता तो यहाँ पर प्लस प्लस ले लेते हैं। तो अब क्या देखेंगे कि ये प्लस यहाँ पर लिखेंगे, क्या ये प्लस वाला जो है माइनस को देगा? तो हम अभी क्या बताएँ, प्लस से माइनस में कभी नहीं आता है, इसका मतलब कि ये प्लस वाला कभी नहीं होगा। क्या इसके पास ओ के पास चिपका कर देखते हैं, प्लस लिख कर देखते हैं। अब देखते हैं कि प्लस वाला माइनस को देगा, कभी नहीं देता है। इसका मतलब कि ए निगेटिव वाले व्यक्ति को केवल ए निगेटिव और ओ निगेटिव ही Blood दे सकता है। चलिए एक और क्वेश्चन लेकर देखते हैं, पूरा डाउट क्लियर हो जाएगा। मान लीजिए बी निगेटिव वाला है, कोई घायल व्यक्ति है, उसका Blood ग्रुप जो है बी पॉजिटिव लेकर चलते हैं, ठीक है। तो हम लोग को पहले पॉजिटिव को हटा दीजिए, पहले ये ध्यान में आइए लाइए कि बी को कौन कौन Blood दे सकता है। तो यहाँ पर डायग्राम दिखाई दे रहा है, इसके तरफ किसका किसका एरो आ रहा है, तो एक बी का आ रहा है और दूसरा ओ का आ रहा है। अब क्या बोले कि जो पॉजिटिव का साइन दिखाई दे रहा है इसके ऊपर भी चिपका दीजिए, यानी यहाँ पर प्लस है तो यहाँ भी प्लस प्लस चिपका दीजिए, चिपका दिए, ये इसका मतलब कि ये इसको Blood देगा, ठीक है। अब नेक्स्ट बात आती है कि यहाँ पर माइनस चिपका कर देखते हैं, माइनस भी चिपका दिए, माइनस भी चिपका दिए। अब हम लोग को जांच करना है कि क्या ये माइनस टेबल बैठता है, तो देख रहे हैं कि माइनस वाले प्लस को दे सकता है, हाँ बिल्कुल दे सकता है। एक अपवाद क्या है कि प्लस वाले माइनस को नहीं दे सकता है। यहाँ पर है माइनस वाले प्लस को दे सकता है, बिल्कुल दे सकता है। यहाँ ओ में भी माइनस वाले प्लस को दे सकता है, हाँ देता है। तो इसका मतलब कि जो बी पॉजिटिव व्यक्ति है उसको किस किस Blood ग्रुप वाले व्यक्ति Blood दे सकते हैं, तो बी प्लस वाले दे सकते हैं, बी माइनस वाला दे सकते हैं, ओ प्लस वाले दे सकते हैं और ओ माइनस वाले Blood दे सकते हैं। चलिए एक और क्वेश्चन लेकर देखते हैं। ए बी निगेटिव है, एक व्यक्ति है और उसको ए बी निगेटिव Blood है, ए बी निगेटिव Blood है और उसको Blood की ज़रूरत है, कौन कौन Blood दे सकता है। तो यहाँ पर पहले हम लोग को सिंपल क्या याद रखना होगा कि ए बी को कौन कौन Blood देता है। तो ए बी को तो सर्वग्राही है, यानी सबसे ले लेता है, यानी सब दे देगा इसको। तो ए भी देता है, बी भी दे सकता है, ओ भी दे सकता है और ए बी भी देता है। ठीक है, अब यहाँ पर ए बी निगेटिव है तो सबके ऊपर निगेटिव निगेटिव चिपका दीजिए, यहाँ निगेटिव, यहाँ निगेटिव, यहाँ निगेटिव और यहाँ निगेटिव चिपका दिए। अब देखते हैं कि अब यहाँ पर प्लस ए के पास में प्लस लिखेंगे तो चेक करना होगा कि आप प्लस वाले माइनस को दे सकता है। तुरंत दिमाग में क्लिक करना हो चाहिए कि नहीं, प्लस वाले माइनस को कभी नहीं दे सकता है। इसका मतलब कि यहाँ पर हम लोग प्लस कभी नहीं लिखेंगे। उसी तरह से बी में भी चेक करेंगे, प्लस लिख कर देखेंगे प्लस वाले माइनस को देगा, कभी नहीं देगा। इसका मतलब कि किसी में भी प्लस नहीं होगा। इसका मतलब कि जिसका blood group A B negative है उसको कौन-कौन Blood दे सकता है, तो ए निगेटिव दे सकता है, बी निगेटिव दे सकता है, ओ निगेटिव दे सकता है और ए बी निगेटिव दे सकता है। चलिए एक और अच्छा क्वेश्चन क्रिएट होता है कि अब नेक्स्ट क्वेश्चन है A B positive, A B positive blood group है और उसको कौन-कौन Blood दे सकता है। इसलिए इसको बता रहे हैं कि इस पे एक कंसेप्ट आता है। तो पहले वही बात करेंगे, ए बी को कौन-कौन Blood दे सकता है, तो ए बी को ए देता है, बी दे सकता है, ओ दे सकता है और ए बी दे सकता है। और प्लस है तो सबके ऊपर प्लस चिपका दीजिए, चिपका दिए। अब देखेंगे, अब माइनस चिपका कर देखेंगे कि माइनस यहाँ पर चिपका ही देते हैं, चिपका दिए। अब देख रहे हैं कि माइनस वाले प्लस को दे सकते हैं, हाँ बिल्कुल दे सकता है, केवल एक नहीं दे सकता, प्लस वाले माइनस को नहीं दे सकता है, माइनस वाले प्लस को दे सकते हैं। तो माइनस वाले प्लस को दे सकता है, ये भी माइनस वाले प्लस को दे सकता है, यहाँ भी माइनस वाले देगा, यहाँ भी माइनस वाले को देगा। तो यहाँ पर देख रहे हैं दोस्तों, ए बी पॉजिटिव वाले को ए प्लस माइनस दोनों देता है, बी पॉजिटिव निगेटिव भी दोनों दे रहा है, ओ पॉजिटिव निगेटिव दोनों दे रहा है, ए बी बी भी पॉजिटिव और निगेटिव दोनों दे रहा है। इसका मतलब कि ये भी जो पॉजिटिव है वो सबसे Blood ले लेता है, इसीलिए बोला जाता है ए बी जो प्लस है इसको सर्वग्राही, सर्वग्राही, ये क्वेश्चन कई बार पूछा हुआ है इसलिए इसको एक्सप्लेन कर दे रहे हैं कि ए बी पॉजिटिव को सर्वग्राही Blood Group बोला जाता है। इतना तो सब लोग जानते हैं कि ए बी सर्वग्राही Blood Group है, लेकिन उसमें भी अगर कर दे कि ए बी निगेटिव है या ए बी पॉजिटिव है तो उसमें ध्यान रखना होगा कि ए बी पॉजिटिव जो है सर्वग्राही Blood Group है। चलिए एक लास्ट क्वेश्चन की ओर हम लोग आगे बढ़ते हैं और देखते हैं कि ओ निगेटिव किसी का Blood Group है, ओ निगेटिव Blood Group है और इसको कौन-कौन Blood दे सकता है।
तो ओ निगेटिव वाले को तो केवल ओ ही देगा। तो यहाँ पर क्या करेंगे, वो यहाँ पर लिखेंगे, इसको चिपकाएंगे और देख लेंगे यहाँ पर प्लस प्लस लिख कर देख रहे हैं, प्लस वाले माइनस को देगा नहीं देगा। इसका मतलब कि ओ निगेटिव वाले को कौन Blood देगा, केवल ओ निगेटिव ही देगा। ठीक है, अब ये क्वेश्चन आता है कि किस Blood Group को सर्वदाता बोला जाता है। इतना तो पता है कि सर्वदाता Blood Group ओ को बोला जाता है, लेकिन ओ में भी किसको बोला जाता है, ओ प्लस को या ओ माइनस को। तो यहाँ पर देख लेते हैं, सर्वदाता का बात कर रहा है तो यहाँ से हम लोग ओ निगेटिव को लेकर चलते हैं, यहाँ से पता चल जाएगा ओ निगेटिव है। ठीक है, तो ये किसको किसको Blood दे सकता है, तो ओ हम लोग को पता है सब लोग को Blood देता है, यानी ए जो है ए को भी दे देता है, बी को भी देता है, ओ को भी देता है और ए बी को भी Blood दे देता है। ये ओ ए को भी देता है, बी को भी दे सकता है, ओ को भी दे सकता है और ए बी को भी Blood दे सकता है। माइनस है तो सबके सर पर माइनस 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 चिपका दीजिए। ठीक है, अब ध्यान से देखिएगा कि यहाँ पर प्लस लिख रहे हैं, ए के ऊपर प्लस लिख रहे हैं, प्लस लिख कर देख लेते हैं क्या ओ निगेटिव वाला ये जो बंदा है क्या वो ए पॉजिटिव वाले को दे सकता है। तो तुरंत हमारे दिमाग में क्लिक करना चाहिए कि माइनस वाले प्लस को Blood दे सकता है, हाँ बिल्कुल दे सकता है। तो इसका मतलब कि यहाँ पर प्लस लिख सकते हैं। यहाँ पर प्लस लिख कर देख रहे हैं कि जो ओ निगेटिव वाला ये है वो बी पॉजिटिव को Blood दे सकता है, हाँ माइनस वाले प्लस को दे सकता है। यहाँ भी इसका मतलब कि प्लस वाले को दे सकता है और यहाँ भी प्लस वाले को दे सकता है। तो इसका मतलब यहाँ पर देख रहे हैं ओ निगेटिव जो है वो सबको Blood दे दे रहा है, चाहे वह ए पॉजिटिव निगेटिव हो, बी पॉजिटिव निगेटिव हो, ओ पॉजिटिव निगेटिव हो या ए बी पॉजिटिव या ए बी निगेटिव हो, सबको दे दे रहा है। इसका मतलब कि सर्वदाता Blood Group किसको बोला जाता है, सर्वदाता Blood Group किसको बोला जाता है, तो इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा ओ निगेटिव को बोला जाता है। अब आज के बाद हमको नहीं लगता है कि ये टॉपिक, ये Blood Group वाला टॉपिक आप लोगों को कन्फ्यूजन क्रिएट करेगा। अगर कन्फ्यूजन क्रिएट कर रहा है तो फिर कमेंट बॉक्स में टाइप कीजिएगा, इसका एक्सप्लेन कर देंगे। ठीक है दोस्तों, thank you for watching.